है आप सभी का आपके अपने चैनल SHASHI SANSKRIT पर। आज के वीडियो में हम देखेंगे स्वतंत्रता दिवस 2023 से बनने वाले importantquestions. पहला क्वेश्चन है, भारत को अंग्रेजों से किस दिन आज़ादी मिली? ऑप्शन ए 15 अगस्त 1950, ऑप्शन बी 15 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 15 अगस्त 1948, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1946। ऑप्शन बी राइट है 15 अगस्त 1947। क्वेश्चन नंबर सेकंड, 2023 में कौन सा स्वतंत्रता दिवस मनाया गया है? ऑप्शन ए 75वां, ऑप्शन बी 76वां, ऑप्शन सी 77वां, ऑप्शन डी 78वां। ऑप्शन सी राइट है 77वां। क्वेश्चन नंबर 3, हर साल 15 अगस्त को लाल किले के प्राचीर से किसके द्वारा राष्ट्रीय ध्वज फहराया जाता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, ऑप्शन बी उपराष्ट्रपति, ऑप्शन सी प्रधानमंत्री, ऑप्शन डी गृह मंत्री। ऑप्शन सी राइट है प्रधानमंत्री के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 4, अंग्रेजों ने भारत पर कितने साल शासन किया था? ऑप्शन ए तकरीबन 200 साल, ऑप्शन बी तकरीबन 150 साल, ऑप्शन सी तकरीबन 100 साल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। ऑप्शन ए राइट है तकरीबन 200 साल तक शासन किया था। क्वेश्चन नंबर 5, भारत की स्वतंत्रता के लिए भारतीय राष्ट्रीय सेना का निर्माण किसने किया था? Option A Bhagat Singh, option B Chandrashekhar Azad, option C Jawaharlal Nehru, option D Subhash Chandra Bose. Option D right है सुभाष चंद्र बोस ने। क्वेश्चन नंबर 6, कौन सी पार्टी भारत में स्वतंत्रता प्राप्त करने के बाद सत्ता में आई थी? ऑप्शन बी राइट है भारतीय राष्ट्रीय Congress party. Option B right है। क्वेश्चन नंबर 7, 15 अगस्त 1947 को स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले के प्राचीर से सर्वप्रथम किसने झंडा फहराया? ऑप्शन ए महात्मा गांधी जी ने, ऑप्शन बी वल्लभ भाई पटेल ने, ऑप्शन सी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, ऑप्शन डी इनमें कोई नहीं। ऑप्शन सी राइट है पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर 8, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत के पहले प्रधानमंत्री के रूप में किस दिन शपथ ली थी?
ऑप्शन ए 15 अगस्त 1947 को, ऑप्शन बी 14 अगस्त 1947, ऑप्शन सी 16 अगस्त 1947, ऑप्शन डी 1 जनवरी 1948। ऑप्शन ए राइट है 15 अगस्त 1947 को। क्वेश्चन नंबर 9, किसने अपने संविधान में संशोधन कर भारत की आज़ादी के बाद गोवा को अपना राज्य घोषित किया लेकिन असफल रहा? ऑप्शन ए अंग्रेज, option B Dutch, option C French, option D पुर्तगाली। ऑप्शन डी राइट है पुर्तगाली ने। क्वेश्चन नंबर 10, पहली बार भारत का राष्ट्रीय ध्वज कब और कहाँ फहराया गया था? ऑप्शन ए है 9 अगस्त 1910 गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में। ऑप्शन बी है 7 अगस्त 1906 इंडिया गेट दिल्ली में। ऑप्शन सी 8 अगस्त 1908 लाल किला दिल्ली में। ऑप्शन डी राइट है 7 अगस्त 1906 पारसी बगान स्क्वायर में। ऑप्शन डी राइट है। क्वेश्चन नंबर 11, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? Option A C Rajagopalachari, option B right है लॉर्ड माउंटबेटन ने। क्वेश्चन नंबर 12, पीएम मोदी जी ने 15 अगस्त 2023 को लाल किले के प्राचीर से डैश वी बार तिरंगा फहराया है। ऑप्शन ए नौवीं बार, ऑप्शन बी आठवीं बार, ऑप्शन सी दसवीं बार, ऑप्शन डी ग्यारहवीं बार। ऑप्शन सी राइट है दसवीं बार। क्वेश्चन नंबर 13, भारत में हर साल गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन सी राइट है 26 जनवरी को। क्वेश्चन नंबर 14, 15 अगस्त 1947 को भारत देश की जनसंख्या कितनी थी? ऑप्शन ए है लगभग 40 करोड़, ऑप्शन बी लगभग 32 करोड़, ऑप्शन सी लगभग 25 करोड़, ऑप्शन डी लगभग 52 करोड़। ऑप्शन बी राइट है लगभग 32 करोड़। क्वेश्चन नंबर 15, भारत में डाक पिन की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन ए 15 अगस्त 1972 को, ऑप्शन बी 15 अगस्त 1947 को, ऑप्शन सी 15 अगस्त 1946 को, ऑप्शन डी 15 अगस्त 1951 को। ऑप्शन ए राइट है 15 अगस्त 1972 को। क्वेश्चन नंबर 16, भारतीय तिरंगे के अशोक चक्र में कितनी तीलियां होती हैं? ऑप्शन बी राइट है 24 तीलियां।
क्वेश्चन नंबर सत्रह, भारत के राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का डिजाइन किसने किया था? ऑप्शन ए महात्मा गांधी जी ने, ऑप्शन बी सत्येंद्र नाथ ठाकुर ने, ऑप्शन बी बंकिम चंद्र चटर्जी ने, ऑप्शन डी राइट है पिंगली वेंकैया ने। क्वेश्चन नंबर अठारह, बाघ से पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? ऑप्शन ए हिरण, ऑप्शन बी घोड़ा, ऑप्शन सी गैंडा, ऑप्शन डी शेर। ऑप्शन डी राइट है शेर था। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, भारत का राष्ट्रीय आदर्श वाक्य क्या है? Option A Vande Mataram, option B Jai Hind, option C सत्यमेव जयते, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। ऑप्शन सी राइट है सत्यमेव जयते। क्वेश्चन नंबर बीस, निम्नलिखित में से किस पशु को भारत के राष्ट्रीय प्रतीक के रूप में स्थान नहीं मिला है? ऑप्शन ए सांड, ऑप्शन बी ऊंट, ऑप्शन सी घोड़ा, ऑप्शन डी शेर। ऑप्शन बी राइट है ऊंट। आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा।